आज हम बात करेंगे आप अपने ओरिजिनल डिग्री, ओरिजिनल डिप्लोमा और ओरिजिनल सर्टिफिकेट का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं कि ये आपके घर पर कब तक आ जाएगा, इसमें और कितना समय लगेगा, साथ ही में आप इसे ऑनलाइन कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसके बारे में जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको हमारे वेबसाइट पर आना होगा, इसका लिंक नीचे दिया हुआ है और यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डिग्री स्टेटस, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप 20वां कॉन्वोकेशन से लेकर के 36वां कॉन्वोकेशन तक का डिग्री का स्टेटस चेक कर सकते हैं, यानी कि डिग्री, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट का स्टेटस आप इसी वाले वेबसाइट से चेक कर सकते हैं, जिसके लिए आप नीचे करेंगे एक डिक्लेरेशन मिलेगा, इस पर आप टिक करेंगे और यहाँ I agree and proceed पर क्लिक करेंगे, फिर ऐसा आ जाएगा। फिर आप नीचे करेंगे यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर तो पहले आपको मिल जाएगा सर्टिफिकेट डिस्पैच का स्टेटस, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप सिर्फ 33वां कॉन्वोकेशन तक का ही स्टेटस चेक कर सकते हैं, सिर्फ 33वां कॉन्वोकेशन का। लेकिन अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं apply degree diploma and certificate, तो यहाँ से आप सभी कॉन्वोकेशन का डिग्री, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट का स्टेटस चेक कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपको अपना अकाउंट लॉगिन करना होगा। अगर आप पासवर्ड को भूल चुके हैं तो यहाँ फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके आप पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। कॉन्वोकेशन का फीस सबमिट करते समय आपने जो भी अपना पासवर्ड बनाया था वही पासवर्ड आपको यहाँ पर डालना होगा। और ध्यान रखिए, अगर आपने कॉन्वोकेशन का फीस यहाँ पर सबमिट कर रखा है तो ही यहाँ पर आप अपने डिग्री, डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट का स्टेटस चेक कर सकते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर अपना इनरोलमेंट नंबर डालेंगे, यहाँ पर आप अपना पासवर्ड डालेंगे और एक ऐसा सिक्योरिटी कोड आएगा जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आप लिखेंगे और यहाँ आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपका सभी डिटेल्स ओपन होकर के आ जाएगा। सिक्योरिटी के लिए मैंने यहाँ पर कुछ चीजों को ब्लर कर दिया है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा application for degree, diploma and certificate and status. यहाँ पर आपको मिल जाएगा व्यू एप्लीकेशन स्टेटस, इस पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा स्टूडेंट एप्लीकेशन स्टेटस और नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर अगर आप फीस को सबमिट कर देते हैं तो यहाँ पर ट्रांजैक्शन आईडी, पेमेंट गेटवे का यहाँ पर आपको नाम बताया जाता है, अमाउंट आपको बताया जाता है कि आपने कितना फीस सबमिट किया है और यहाँ पर आपका पूरा एड्रेस और डिटेल्स बताया जाता है कि जो आपका ओरिजिनल डिग्री, डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट है वो कौन से एड्रेस पर भेजा जाएगा। जो भी एड्रेस आपने दिया है यहाँ पर आपको वही बताया जाता है और ये किस मोड में आपके पास भेजा जाएगा तो यहाँ पर डिलीवरी मोड में लिखा हुआ है बाय पोस्ट, यानी कि आपके घर पर स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज दिया जाएगा। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा एप्लीकेशन स्टेटस।
और जिस दिन भी आपने ओरिजिनल डिग्री, डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट के लिए फीस को सबमिट किया है, फीस आपका सबमिट हो जाता है तो यहाँ पर ये चेक का मार्क आ जाता है और यहाँ पर आपको डेट और टाइम भी बताया जाता है कि आपने किस दिन सबमिट किया है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको लिखा हुआ आ जाएगा application download by regional centre. तो रीजनल सेंटर के द्वारा जब आपका एप्लीकेशन डाउनलोड कर लिया जाता है तो उसका भी यहाँ पर चेक बॉक्स बना हुआ आ जाता है और जिस दिन डाउनलोड किया गया है और जितने बजे भी यहाँ पर लिखा हुआ रहता है। और सबसे इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पर बताया जाता है degree, diploma and certificate dispatch by regional centre. तो ये रीजनल सेंटर के द्वारा डिस्पैच किया जाता है। इसमें क्या होता है कि IGNOU हेडक्वार्टर के द्वारा जो आपका ओरिजिनल डिग्री, डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट है आपके रीजनल सेंटर पर भेजा जाता है और रीजनल सेंटर के द्वारा जो है ये आपके एड्रेस पर भेजा जाता है। अगर रीजनल सेंटर पर आ जाता है तो आप वहां पर भी जा करके ले सकते हैं। अगर बाई पोस्ट लेना चाहते हैं तो वो आपके घर पर भेज दिया जाएगा, जो भी एड्रेस है इसी एड्रेस पर। और यहाँ पर बताया जाता है कि अभी इसका क्या स्टेटस है, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है एप्लीकेशन अंडर प्रोसेस, यानी कि ये अभी डिस्पैच नहीं हुआ है। जब डिस्पैच हो जाएगा तो यहाँ पर डिस्पैच का पूरा डिटेल लिखा हुआ रहेगा और यहाँ पर एक इंडिया पोस्ट का ट्रैकिंग नंबर भी लिखा हुआ रहता है। यहाँ पर जब ट्रैकिंग नंबर आ जाता है तो ट्रैकिंग नंबर को आप कॉपी कर लीजिए। उसके बाद आप India post dot G O V dot in के वेबसाइट पर आएंगे, इसका भी लिंक नीचे दिया हुआ है। तो जो नंबर है वो आप यहाँ पर डालेंगे। एक सवाल पूछा जाता है जिसका आंसर आप यहाँ पर लिखेंगे, ट्रैक नाउ पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से और भी डिटेल में बताया जाता है कि जो आपका ओरिजिनल डिग्री, डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट है ये किस दिन डिस्पैच हुआ है, रिसीव्ड कब हुआ है और आउट ऑफ डिलीवरी के लिए कब भेजा गया है और उसका अभी करंट स्टेटस क्या है, वो सब आपको यहाँ पर बता दिया जाता है। तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि यहाँ पर एप्लीकेशन स्टेटस में यानी कि डिग्री, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट डिस्पैच स्टेटस में आपके एप्लीकेशन में यहाँ पर क्या लिखा हुआ आ रहा है। इनका जो है छत्तीसवां कॉन्वोकेशन का है तो यहाँ पर एप्लीकेशन अंडर प्रोसेस बता रहा है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो भी ओरिजिनल डिग्री, डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट है ये डिस्पैच हुआ है या फिर नहीं और ये आपको कब तक मिल जाएगा। इसके अलावा क्या है कि आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने पूरा डिटेल में बता रखा है कि आप अपना डिजिटल ओरिजिनल डिग्री डाउनलोड कैसे कर सकते हैं मात्र आठ स्टेप में। बाकी जो हार्ड फॉर्मेट का आपका डिग्री, डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट है ये बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया हुआ है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।